क्वेश्चन ये कर रहा है कि बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये की राशि पर प्रत्येक माह, प्रत्येक आठ माह में चक्रवृद्धि होने वाले बारह परसेंट वार्षिक दर से दो वर्षों में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? देखिए, आठ माह की बात करिए, एक साल में बारह परसेंट है तो आठ माह में कितना होगा? आठ परसेंट होगा। एक माह में एक परसेंट तो आठ माह में आठ परसेंट। एक साल में बारह महीने होते हैं, दो साल के लिए कर रहे हैं तो ये दो साल में कितने महीने हुए? चौबीस महीने। आठ से डिवाइड करेंगे तो ये तीन बार आपका ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज काउंट होगा। अब यहाँ पर बेसिक वही से हम बना लेते हैं, बासठ सौ गुना आठ बटा में सौ करेंगे, छः सौ पच्चीस से जब आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा आठ पाँच चालीस, दो आठ दो सोलह, चार बीस और आठ आठ छः अड़तालीस, दो पचास, पाँच हज़ार हो गया। अब इसको पाँच हज़ार जोड़ देंगे तो हो जाएगा आपका सड़सठ हज़ार पाँच सौ इंटू आठ बटा में सौ। एक जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा आठ पाँच चालीस, आठ सात छप्पन, चार हो जाएगा कितना आपका साठ, कितना हो जाएगा आपका साठ, और छः अड़तालीस, आठ कितना होता है आठ आठ सोलह, यानी कि ये हो जाएगा आपका चौवन। अब हम क्या करेंगे, वापस से चौवन को सड़सठ हज़ार पाँच सौ में जोड़ देंगे। जब सड़सठ हज़ार पाँच सौ में चौवन चौवन सौ के जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच चार नौ सौ सात पाँच बारह और छः के सात, यानी कि सात दो नौ, यही हो जाएगा। अब इसका आठ परसेंट हम निकाल लेंगे। जब इसका आठ परसेंट निकालेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, नौ आठ बहत्तर, आठ दूनी सोलह और सात कितना होता है तेईस, और आठ सात छप्पन, छप्पन और दो कितना होता है अंठावन, यही होगा आपका अंठावन बत्तीस। ब्याज हमारे पहले साल में आ गया पाँच हज़ार, दूसरे दूसरे महीने यानी कि आठ सोलह महीने में आया चौवन सौ और चौबीसवें महीने में आया कितना अंठावन बत्तीस। टोटल हम ब्याज काउंट करना है तो टोटल को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। जब टोटल को ऐड कर देंगे कितना होगा आपका, ये आठ चार बारह पाँच पाँच दस एक क्या हो जाएगा आपका ग्यारह, यानी कि ग्यारह हज़ार दो सौ बत्तीस यही होगा ना आपका। हाँ ग्यारह हज़ार दो सौ बत्तीस और पाँच हज़ार को हम जोड़ेंगे तो कितना जाएगा सोलह हज़ार दो सौ बत्तीस। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो।